हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल Safety Gyan में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है हायरार्की ऑफ कंट्रोल। अक्सर हम सुनते हैं या वर्क साइट पे देखते हैं या लोगों की मेंटलिटी को ऑब्जर्व करते हैं, जिससे हमें ये पता चलता है कि लोगों की थिंकिंग या मेंटलिटी ये होती है कि यदि हमने पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट यानी पीपीई पहन लिया तो हम सुपर सेफ हो गए, हमें कुछ नहीं हो सकता, या Safety मीन्स PPE'S, हमने PPE'S पहन लिया तो हमारे Safety के लिए कुछ और करने की ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन Safety सिस्टम में ऐसा कुछ भी नहीं है। ऐसा वे लोग Safety सिस्टम के विषय में सही जानकारी नहीं होने की वजह से सोचते हैं। Hierarchy of Risk Control के अनुसार PPE'S कंट्रोल मेजर का सबसे लास्ट स्टेप है। जैसे यदि बारिश हो रही हो और हमें उसी बारिश में कहीं जाना हो तो हम वर्षा से बचने के लिए अम्ब्रेला या रेनकोट का प्रयोग करते हैं, लेकिन हम उस बारिश से भीगेंगे या नहीं, या भीगेंगे तो कितना भीगेंगे, ये हमें जहाँ जाना है उसकी दूरी, बारिश का डायरेक्शन, यानी बारिश सीधी हो रही है या तिरछी हो रही है, बारिश तेज हो रही है या धीमी हो रही है, बारिश के समय हवा तो नहीं चल रहा है, इन सभी फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। यानी रेनकोट या अम्ब्रेला का प्रयोग करने के बाद भी हम बारिश से भीगेंगे या नहीं, ये निश्चित नहीं होता। ठीक उसी प्रकार हमारा PPE'S काम करता है। यानी पीपीई पहन लेने के बाद भी हम यह सुनिश्चित नहीं कर सकते कि हम 100% सेफ हैं। यहाँ एक सवाल मन में आता है कि यदि पीपीई पहनने के बाद भी हम 100% सेफ नहीं हैं तो हम पूरी तरह से सुरक्षित रहें, उसके लिए हमें क्या करनी चाहिए। आज इस ट्रेनिंग के दौरान हम Hierarchy of Risk Control के विषय में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। यदि आप Hierarchy of Risk Control के विषय में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को स्किप करके न देखें। यदि आप Risk के विषय में डिटेल्स में जानना चाहते हैं तो हमारा वीडियो Risk Assessment जरूर देखें। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Risk Assessment के वीडियो का लिंक दिया गया है। हायरार्की ऑफ कंट्रोल प्रिवेंशन के कुछ प्रिंसिपल हैं जिनका प्रयोग वर्क प्लेस Hazards को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। ये principle correct selection of technical procedure और बिहेवियरल कंट्रोल पर आधारित हैं। यहाँ Hazard कंट्रोल के कुछ प्रिंसिपल हैं जिन्हें हायरार्की ऑफ कंट्रोल या Hierarchy of Risk Control या हायरार्की ऑफ Hazard कंट्रोल के नाम से जाना जाता है। Elimination, substitution, engineering control, Administrative control, PPEs यानी personal protective equipment. Elimination elimination उस एक्टिविटी को जिसमें ज़्यादा Risk हो उसे कम्प्लीटली अवॉइड करके किया जा सकता है। जैसे जिस प्रोसेस या सब्सटेंस या इक्विपमेंट का प्रयोग हो रहा है उसे स्टॉप करके या किसी दूसरे फॉर्म में उसका प्रयोग करके किया जा सकता है। इस कंट्रोल मेथड में Risk बिल्कुल जीरो हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल, यदि हमें कोई मटेरियल लिफ्ट या शिफ्ट करना है, यदि उस मटेरियल को हम मैनुअली लिफ्ट या शिफ्ट करेंगे तो back injury, back pain, muscle strain या स्लिप, ट्रिप एंड फॉल होने के चांस ज़्यादा रहेगा। यदि उस मटेरियल को हम मैनुअल के जगह मैकेनिकल गियर जैसे क्रेन या हाइड्रा का प्रयोग करके उठाते हैं तो उस कंडीशन में Risk जीरो हो जाता है तथा हम back injury, back pain, muscle strain तथा स्लिप, ट्रिप एंड फॉल से पूरी तरह से बच जाते हैं। Substitution. Substitution का मतलब रिप्लेसमेंट यानी रिप्लेस करना होता है। कभी-कभी Hazards को एलिमिनेट नहीं किया जा सकता, लेकिन हाई Risk वाले Hazards को लो Risk वाले Hazard से रिप्लेस किया जा सकता है। जैसे यदि हमें पेंट करना है जो कि बहुत ही ज़रूरी है, जिसे हम एलिमिनेट या अवॉइड नहीं कर सकते। यदि हम पेंटिंग के लिए ऑयल बेस्ड पेंट का उपयोग करेंगे तो उसमें इनहेलेशन ऑफ टॉक्सिक फ्यूम्स या फायर एंड एक्सप्लोजन और स्पिलेज ऑफ पेंट का Risk रहेगा। यदि हम ऑयल बेस्ड पेंट के जगह वाटर बेस्ड पेंट का उपयोग करेंगे तो हम इनहेलेशन ऑफ टॉक्सिक फ्यूम्स या फायर एंड एक्सप्लोजन से पूरी तरह से बच सकते हैं। Engineering control. जिस Hazards को एलिमिनेट यानी रिमूव या सब्स्टिट्यूट यानी रिप्लेस नहीं किया जा सकता, उसके एक्सपोजर को प्रिवेंट करने के लिए Engineering control का प्रयोग किया जाता है। जैसे यदि हमें किसी पाइपलाइन या इक्विपमेंट को ग्राइंडिंग करना है जिसमें ब्रोकन व्हील या फ्लाइंग पार्टिकल्स से इंजुरी होने का Risk है तथा इलेक्ट्रिकल शॉक या शॉर्ट सर्किट होने का चांस है, ग्राइंडिंग को न तो हम एलिमिनेट यानी अवॉइड या रिमूव कर सकते हैं और न ही उसे सब्स्टिट्यूट यानी किसी दूसरे एक्टिविटी के साथ रिप्लेस कर सकते हैं। उस स्थिति में हम Engineering control यानी ग्राइंडिंग मशीन में Safety गार्ड फिक्स कर सकते हैं, जिससे फ्लाइंग पार्टिकल से या ब्रोकन ग्राइंडिंग व्हील से इंजुरी होने का Risk जीरो हो जाएगा या कम हो जाएगा तथा इलेक्ट्रिकल Safety डिवाइस यानी ELCB या RCCB का प्रयोग कर सकते हैं, जिससे इलेक्ट्रिकल शॉक या शॉर्ट सर्किट होने का Risk कम हो जाएगा। Engineering control might be done by isolation या टोटल इनक्लोजर करके, सेपरेशन और सेग्रीगेशन करके, पार्शियल इनक्लोजर करके, Safety डिवाइस का प्रयोग करके। Administrative controls. Administrative control procedure और बिहेवियर पे निर्भर करता है। Hazards के एक्सपोजर को Substitution या Engineering control के द्वारा रिड्यूस करने के बाद भी उसका Risk जीरो नहीं होता है, इसलिए हमें उसके Risk को और रिड्यूस करने के लिए Administrative control यानी procedure, safe system of work, permit to work system, JSA, risk assessment, instruction, information, training and supervision और reduce time of exposure, signage, posture, safety alert, tool box talk, ETC को अप्लाई करना चाहिए। The administrative control are safe system of work, reduce exposure, reduce time of exposure, information, instruction, training and supervision. Personal protective equipment.
पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट, जिसे हम PPE'S के नाम से भी जानते हैं, Hierarchy of Risk Control का लास्ट स्टेप या कंट्रोल मेजर्स होता है। Substitution, Engineering control तथा Administrative control के बाद भी Risk लेवल जीरो नहीं होता है, जिसको कंट्रोल करने के लिए सूटेबल PPE'S जैसे helmet, goggle, face shield, nose mask, ear plug या ear muff, hand gloves, safety harness, safety shoe ETC का प्रयोग किया जाता है। सूटेबल PPE'S मीन्स Risk और कंडीशन के अनुसार सूटेबल हो, इर्गोनॉमिक या यूज फ्रेंडली हो, बॉडी के अनुसार प्रॉपर फिट हो, उसको पहनने के बाद ओवरऑल Risk इंक्रीज ना हो, अप्लीकेबल स्टैंडर्ड को कंप्लाई करता हो। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को दबाएं, कमेंट करें। यदि आपको Safety से रिलेटेड किसी अन्य टॉपिक पे जानकारी चाहिए तो वो भी कमेंट में लिखें, हम आपके लिए उस टॉपिक पे वीडियो बनाएंगे। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करना ना भूलें। Thank you for watching and your support.